नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। इस बार बारी है Madhya Pradesh की। जी हाँ, पिछले एपिसोड में हमने बात की थी मिजोरम और छत्तीसगढ़ की। मिजोरम की सभी 40 सीटों पर 7 नवंबर को मतदान हो चुका है और छत्तीसगढ़ में भी पहले चरण की 20 सीटों पर वोटिंग हो चुकी है। अब 17 नवंबर को बारी है छत्तीसगढ़ की बाकी 70 सीटों की और दूसरे बड़े अहम राज्य Madhya Pradesh की। Madhya Pradesh की सभी 230 सीटों पर 17 नवंबर को वोट डाले जाएँगे। तो इस बार फोकस Madhya Pradesh पर। शुरू करते हैं चुनाव चक्र। Madhya Pradesh का चुनावी हाल बताने के लिए आज हमारे साथ हैं Madhya Pradesh में हमारे साथी रिपोर्टर काशिफ काकवी और वरिष्ठ पत्रकार अनिल जैन, जो खुद इंदौर के रहने वाले हैं। हम दोनों से बारी-बारी Madhya Pradesh चुनाव में जनता के मुद्दे और राजनीति की बात करेंगे। हाँ, आपको यह बता दूँ कि Madhya Pradesh में इस समय शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में BJP की सरकार है, जिसे कांग्रेस वाले चोरी की सरकार कहते हैं। दरअसल 2018 के चुनाव में BJP यहां बहुमत से दूर रह गई और कांग्रेस बनी सबसे बड़ी पार्टी और कांग्रेस ने कमलनाथ के नेतृत्व में अपनी सरकार बना ली। लेकिन फिर साल भर बाद ही फेरबदल हुआ, समीकरण बदले, जिसे ऑपरेशन लोटस कहा जाता है, और कांग्रेस गुट के कई विधायक इस्तीफा देकर ज्योतिरादित्य सिंधिया के नेतृत्व में टूटकर BJP में आ गए और इस तरह विधायकों के टूटने या तोड़ने से BJP ने फिर सरकार बना ली। इस तरह Madhya Pradesh में शिवराज सिंह के नेतृत्व में करीब 20 सालों से BJP की सरकार है। तो इस बार क्या होने जा रहा है Madhya Pradesh में, ये बताएँगे हमारे साथी पत्रकार काशिफ काकवी। काशिफ जी, आप Madhya Pradesh लंबे समय से कवर कर रहे हैं हमारे लिए न्यूज़ क्लिक के लिए और इस समय लगातार चुनावी दौरे पर हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को बताएँ कि आप इस समय कहाँ हैं और इससे पहले आपने कहाँ-कहाँ दौरा किया, चुनाव का रंग क्या है, माहौल क्या है, क्या मुद्दे हैं।
सर अभी मैं मंदसौर में हूँ, जो कि राजस्थान से सटे जिले से सटा जिला है, यहाँ सटे नीमच है। और मैं पिछले चार दिनों से रतलाम, मंदसौर, नीमच क्षेत्र में इस, इसी ये मालवा का क्षेत्र कहलाता है, मैं इस के दौरे पर हूँ। और यहाँ के अगर हम मोटी मोटी बातें करें, जो मुद्दा है वो सबसे बड़ा किसानों का है, क्योंकि किसान यहाँ पे काफी अच्छी मात्रा में है। और एक बड़ी बात यह है कि यहाँ के किसान काफी सेंसिबल और हम आप कह सकते हैं कि गरीब किसान नहीं है। यहाँ पे अच्छे किसान हैं जो कि आप उनके अच्छे घर देखेंगे बने हुए, वो खेती से मुनाफा भी कमाते हैं। तो यहाँ पे किसान जो है, किसान मंझौले और बड़े किस, किसानों का है।
मंझोले और बड़े किसान हैं, मंझोले और बड़े किसान।
और यहाँ की जो मेजर फसल है वो लहसुन है, प्याज है, गेहूँ है और मूंगफली है। तो ये इधर की मेजर मेजर फसलें हैं जो होती हैं। अगर आपका अंदाजा हो कि 2007 जो मंदसौर गोली हुआ था वो लहसुन को लेकर के ही और प्याज को लेकर के रेट को ही एमएसपी को लेकर के ही हुआ था।
जी, गोलीकांड।
तो मैं फिलहाल इस क्षेत्र में हूँ और इसी के दौरे पर हूँ पिछले तीन चार दिनों से।
जी।
तो मुद्दों की बात करें तो किसानों का मुद्दा सबसे बड़ा है और जो बातें चाहे नेताओं हो, दोनों पक्ष के नेताओं से हो या फिर मंडी के लोगों से हो या फिर किसानों से हो, तो उसमें जो एक लाइन निकल करके आती है कि जो लागत मूल्य है वो काफी पिछले तीन चार सालों में बढ़ा है किसानी का। चाहे वो यूरिया हो, वो उनका कहना है कि दो सौ रुपये मिलता था, वो अब साढ़े तीन सौ रुपये हो गया। और पचास किलो के जो कट्टा उनके पर मिलता था वो पैंतालीस किलो का हो गया। कई जगहों पर बोरा बांध के बेचते हैं, कई जगहों पे खोल के पाँच किलो निकाल लेते हैं फिर बेचते हैं। और इसी तरह से डीएपी का रेट बढ़ गया है और जीएसटी लग रही है इक्विपमेंट से, सारे के सारे इक्विपमेंट्स पे अठारह परसेंट से लेके आसपास। तो इन सब मुद्दों को लेकर के वो अपनी बात रखते हैं। तो लागत काफी बढ़ गई है और उनका कहना है कि जो जैसे हम पिछले पांच साल पहले भी हम अठारह सौ रुपये ही गेहूं बेच रहे, आज भी वही हाल है, इक्कीस सौ रुपये मिल रहा है पांच साल के बाद भी। और लेकिन जो लागत है वो नहीं निकल पा रही है।
तो किसानों के मुद्दे तो ये हैं, लेकिन राजनीतिक दलों की प्रतिक्रियाएं, वादे, घोषणा पत्र क्या हैं, इसके बारे में बताइए।
देखिए, जो कांग्रेस BJP अभी तक अपना मैनिफेस्टो नहीं लाई है और वो हालांकि किसान और रकबों की बात करते हैं कि हमने बढ़ाई, हमने सिंचाई बढ़ाई और हम किसान किसानों को पैसा दे रहे हैं, केंद्र सरकार भी दे रही है, राज्य सरकार भी दे रही है, दोनों मिलाकर दस हजार रुपये सालाना उनको मिल रहे हैं। तो इस तरह की बातें BJP कर रही है, लेकिन कांग्रेस ने बहुत साफ तौर पे तीन चार बातें किसानों के लिए रखी हैं, जिस जिसके वजह से किसान थोड़ा सा रुझान उनका उधर तरफ दिखता है। वो सबसे पहला है कि दो लाख तक की कर्ज माफी। तो जो हम कह रहे हैं कि मंझोले और बड़े किसान हैं तो दो के बैरिकेडिंग में वो आते हैं, उससे उनका फायदा होगा। दूसरा, उन्होंने एमएसपी की बात की है कि धान और गेहूं पे पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपए की एमएसपी देंगे, जो कि पहली बार Madhya Pradesh में देखने को मिला है कि कोई पार्टी एमएसपी का वादा कर रही है।
और तीसरा है कि पुरानी जो बिजलियाँ किसानों की हैं, जिसकी वजह से या तो कनेक्शन काट दिए जाते हैं या और भी समस्याएँ होती हैं, नहीं पे कर पा रहे हैं, तो वो पुरानी बिजली बिल वो माफ करने की बात कर रहे हैं। उसके अलावा वो कह रहे हैं कि पाँच हॉर्स पावर तक का वो बिजली बिल माफ करेंगे पूरी तरह से। तो ये सब जो दो तीन चार छोटे छोटे वादे इन्होंने किए हैं किसानों को लेकर के, ये काफी इम्पैक्ट रखती हैं यहाँ पर।
ये अच्छा है, किसान एक बड़ा मुद्दा है और बनना भी चाहिए, और उनकी समस्याएँ, उनकी लागत, उनकी एमएसपी।
जी।
लेकिन आ, मैं आपसे पूछूँगा, क्योंकि आप मालवा रीजन में हैं, आप क्योंकि लंबे समय से Madhya Pradesh ही कवर करते हैं, लगातार रिपोर्ट करते हैं, तो ओवरऑल पूरे Madhya Pradesh का क्या माहौल है और उसमें कांग्रेस और BJP के अलावा क्या कोई और प्लेयर भी हैं, कोई और फैक्टर भी हैं, किस तरह से चल रहा है चुनाव?
देखिए, इससे पहले मेरा ग्वालियर चंबल जाना हुआ है, मैं वहाँ पे पाँच दिन रहा क्षेत्र घूमते हुए, लोगों से मिलते हुए। उससे पहले मैं निमाड़ गया था, जो कि आदिवासी बहुल क्षेत्र है। और उससे पहले मेरा विंध्य जाना हुआ, जो कि रीवा, सतना, सीधी का क्षेत्र है। तो ये तीन जगहों की मैं अगर बात करूँ तो सबसे ज्यादा जो लोगों में नाराजगी दिखती है वो है ग्वालियर चंबल में। आ, बहुत सारे हर क्षेत्र की अपनी समस्याएँ हैं, अपने अपने मुद्दे हैं, लेकिन जो एक बात निकल करके बहुत कॉमन आती है वो है कि गुस्सा है लोगों के अंदर सरकार के प्रति। आ, एक उबा एक उबाऊपन भी है कि ऊब चुके हैं लोग एक तरह के भाषण से, एक तरह के नेताओं से। और आ, कुछ लोग मुख्यमंत्री को पसंद नहीं करते, कुछ लोग पसंद करते हैं, कुछ लोग लोकल लीडरशिप के बहुत खिलाफ हैं कि वो पिछले पंद्रह साल में से वहां पे वो सत्ता में है और वो वहां के जिले इलाही बन गए हैं कि बिना उनके पत्ता भी नहीं हिलता। और तो इस तरह की जो समस्याएँ तो सबके अपने अपने।
अच्छा, मैं और छोटे छोटे, क्योंकि मैं आ, समय का एक रहता है आ, समस्या, तो एक जैसे आपने खेती किसानी बताई, बेरोजगारी का मुद्दा, धर्म, सांप्रदायिकता, जातिवाद, इसका मुद्दा छोटा सा संक्षेप में बताइए, क्या ये काम कर रहा है वहां?
फिलहाल धर्म का मुद्दा यहाँ पर नहीं है, क्योंकि इस बार आ, किसी तरह का कांग्रेस ने लूप होल नहीं छोड़ा है कि जहाँ पे वो रूम दिया जाए और धार्मिक मुद्दे को ये किया जाए। हालांकि लोकल लेवल पे ये कोशिशें अपने अपने जिलों में अपने अपने लेवल पे कैंडिडेट्स जहां जहां पे उनको जरूरत पड़ रही है वो कर रहे हैं, लेकिन पार्टी के लेवल पे कहीं पैसा फिलहाल नहीं दिखता। एक बार हमास और फिलिस्तीन को यूज करने की कोशिश की गई थी, लेकिन वो एक दिन से ज्यादा चला नहीं मामला। तो सांप्रदायिक मुद्दों पे तो बहुत ज्यादा नहीं है, चुनाव बहुत लोकल लेवल पे लड़ा जा रहा है। जातिवाद की अगर हम बात कहें तो बुंदेलखंड और जो विंध्य का क्षेत्र वहां पे जाति का मसला है और सारी पार्टियों ने कास्ट इक्वेशन को ध्यान में रखते ही अपने कैंडिडेट्स बांटे हैं। तो हम ऐसा कह दें कि एक पार्टी फलाने तरफ है, ये फलानी जाति फलाने को ही वोट करेगी, ये थोड़ा सा इस बार मुश्किल है। एक इंटरेस्टिंग बात ज़रूर कही जा सकती है जो कांग्रेस ने इस बार डेंट करने की कोशिश की है। आ, हमेशा से सिंध सिंधी और जैन ये दो एक कोर वोटर रहे हैं BJP के और फाइनेंसर भी रहे हैं Madhya Pradesh में अगर हम खास बात करें तो। करीब इनकी आबादी दो परसेंट से भी कम है Madhya Pradesh में, लेकिन इनका इन्फ्लुएंस ब्यूरोक्रेसी से लेकर के बिज़नेस से लेकर के सारे चीज़ों पे बहुत प्रबल है। इस बार कांग्रेस ने ये किया है कि करीब दस कैंडिडेट जैन समाज के लोगों को दिया है, जो कि एक परसेंट से भी कम पॉपुलेशन है यहाँ पे।
अच्छा, मैं जैसे एक बात चलती है, मैंने कहा कि
और तीन, मैं बस मैं बस को कंप्लीट कर रहा हूँ, मैं बस कंप्लीट कर रहा हूँ तो तीन टिक, तीन टिकट्स उन्होंने सिंधी को दिए हैं।
जी जी।
तो ये इससे उनकी कोशिश है कि जो BJP का जो कोर वोट बैंक है सिंधी और जैन, उनको तोड़ा जाए। और इसके मुकाबला अगर BJP की बात करें तो BJP ने दो सिंधी को और करीब सात जैन कैंडिडेट्स को मैदान में उतारा। तो इस पहली बार ऐसा हुआ है कि कांग्रेस पूरी तरह से एक कम्युनिटी को अपने तरफ़ मूव करने की कोशिश कर रही है, मोबिलाइज करने की।
तो अब जैसे हम बात करें महंगाई, बेरोजगारी और खासतौर से महिला सुरक्षा का भी मुद्दा जो मामा जी खुद को कहते हैं शिवराज सिंह, तो किस तरह का वहां इन सब मुद्दों को लेकर माहौल है? क्या ये चुनावी मुद्दे हैं?
देखिए, महंगाई बिल्कुल मुद्दा है। लोग जैसे ये कहते हैं कि भाई हमें हजार रुपए लाडली बहना के तहत दे रहे हैं, लेकिन सिलेंडर ग्यारह सौ रुपए का दे रहे हैं, तेल ढाई सौ रुपए का कर दिया है, यूरिया दो सौ से बढ़ा के साढ़े तीन सौ कर दिया है। तो महंगाई का मुद्दा बिल्कुल प्रबल है यहाँ पर आ, क्योंकि आ, इस क्षेत्र में तो थोड़ा कम मिलेगा क्योंकि यहाँ पे एफ्लुएंट किसान है, लेकिन जैसे ही आप निमाड़ क्षेत्र में जाते हैं, विंध्य क्षेत्र में जाते हैं और क्या कहते हैं ग्वालियर क्षेत्र में जाते हैं, तो वहां पे ये बहुत बड़ा मुद्दा है कि भाई अनएम्प्लॉयमेंट एक लोगों के पास नहीं है। और अगर मैं एक मजेदार बात बोलना चाहूंगा, अगर थोड़ा वक्त मिल जाए, ग्वालियर चंबल क्षेत्र में अग्निवीर एक बड़ा मुद्दा है। मैंने खबर भी की थी कि कैसे अग्निवीर एक मुद्दा वहां से निकल करके आया, क्योंकि Madhya Pradesh में सबसे ज्यादा जो सेना में लोग जाते हैं बच्चे, वो भिंड, मुरैना और ग्वालियर से जाते हैं, उसके बाद रीवा, सतना और सीधी के क्षेत्र से जाते हैं।
जी। जी।
तो वहां पे उनके लिए अग्निवीर एक बड़ा मुद्दा है, क्योंकि अब अब कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहा है। एक ट्रेनर से मैंने बात की, कहना था कि पहले मेरे पास 2000 बच्चे हर रोज मैं उनको ट्रेन करता था, आज वो 300 से 400 पे आ गए हैं।
हाँ, तो हम आपसे, क्योंकि ये अभी आज हम बात कर रहे हैं, एक एक दौर और होगा Madhya Pradesh को लेकर जब तक वोट पड़ेंगे सत्रह से पहले, तो और आपसे डिटेल में जानेंगे।
तो वो एक जी जी जी।
महिला सुरक्षा पर छोटे संक्षेप में बोल।
देखिए, महिला सुरक्षा पे कांग्रेस ने कुछ कुछ बातें रखी हैं अपनी कि हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, लेकिन दोनों पार्टियों की अगर हम बात कर रहे हैं तो बयानबाजी के अलावा बहुत ज्यादा कुछ महिला सुरक्षा पे देखने को नहीं मिला है। हाँ, बात जरूर हो रही है कि हम ये करेंगे, हम
जनता में किस तरह का इसको लेकर बातचीत है?
जनता में देखिए महिलाओं को बोलने का मौका नहीं मिलता है, और जब हम भी इस क्षेत्र में जाते हैं, जैसे हम विंध्य में गए तो वहां पे महिलाएं रोड पे दिखती ही नहीं है। अगर आप कुछ लोगों से बात भी करें तो वो पॉलिटिकली कनेक्टेड है, वो अपने हिसाब से, अपने आइडियोलॉजी के हिसाब से बातें रखते हैं। तो महिला मुद्दा पे हमें भी बहुत ज्यादा काम करने के दौरान लोग नहीं मिले जो अपनी बात रख पाए और पार्टियाँ और नेता भी करते नहीं। आंकड़ों में बात होती है कि देखिए महिला सुरक्षा को लेकर के पार्टी क्या कर रही है, फला जगह फला हो गया, लेकिन कुछ कॉन्क्रीट रोड मैप महिला के मुद्दों पे नहीं दिखता दोनों पार्टियों का।
तो काशिफ, वैसे बहुत बातें हैं क्योंकि मुझे बहुत सारी राजनीति समझनी थी। आ, आ, हम एक दूसरे मेहमान के पास भी चलेंगे और आपके पास फिर अगले एपिसोड में आपके पास एक बार फिर आएंगे, समझेंगे Madhya Pradesh की राजनीति। फिलहाल हमसे जुड़ने के लिए शुक्रिया। नमस्कार अनिल जैन जी, आपका न्यूज़ क्लिक में बहुत स्वागत है। मैं बता दूं अपने दर्शकों को, अनिल जी वरिष्ठ पत्रकार हैं, दिल्ली में रहते हैं, लेकिन रहने वाले Madhya Pradesh के हैं। इंदौर आपका गृहनगर है और इन दिनों पूरे Madhya Pradesh के चुनावी दौरे पर हैं आप। तो मैं आपसे जानना चाहूंगा, आप कहां-कहां गए, क्या रंग देखा आपने चुनाव का, क्या मुद्दे आपको जनता ने बताए, कैसा दिख रहा है चुनाव?
मुकुल जी, मैं मैंने मध्य पश्चिमी Madhya Pradesh जो कि मालवा कहलाता है और निमाड़ का कुछ इलाका
जी जी। जी।
ये मैंने घूमा है। थोड़ा मैं ग्वालियर रीजन, ग्वालियर चंबल रीजन में भी गया था।
जी।
जहां तक इस चुनाव में मुद्दों की बात है तो मुद्दे कहीं इस चुनाव में नहीं है। मुद्दों की हालांकि Madhya Pradesh में भरमार है, लेकिन मुद्दों का मुद्दों का कोई जिक्र नहीं चुनाव में नहीं हो रहा है, किसी पार्टी की ओर से नहीं हो रहा है।
जी।
भारतीय जनता पार्टी जो है वो अपने पारंपरिक जो उनके मुद्दे हैं, धर्म, राम और हिंदू मुसलमान, उन मुद्दों को लेकर मैदान में है। और दूसरा वो अपनी कुछ लाडली बहना जैसी योजनाएं जो Madhya Pradesh में, जिसका उन्हें बड़ी उम्मीद है कि इस योजना के सहारे जो है वो चुनाव नैया पार उनकी हो जाएगी।
लेकिन मैं आपसे पूछूंगा, क्योंकि हमारे रिपोर्टर्स ने बताया कि धर्म जात सांप्रदायिकता का मुद्दा बहुत चल नहीं रहा, क्या वहां चल रहा है या ये एक तरफ से उठाया जा रहा है लेकिन चल नहीं रहा जनता के बीच?
नहीं नहीं, ये मुद्दा प्रभावित नहीं कर रहा है, क्योंकि Madhya Pradesh में असल में चुनाव जो है वो जनता और भारतीय जनता पार्टी के बीच में, कांग्रेस कहीं चुनाव लड़ती हुई दिख नहीं रही। कांग्रेस का अभियान जनता चुनाव लड़ रही है।
कांग्रेस की तरफ से जनता लड़ रही है, मतलब जनता का लड़ने का फायदा कांग्रेस को हो जाएगा, ये कहना है।
हाँ, कांग्रेस प्रतीकात्मक रूप से कांग्रेस के उम्मीदवार मैदान में है, लेकिन चुनाव जनता लड़ रही है। और आ, कांग्रेस का अभियान पूरा
तो क्या ये वजह 20 साल की Anti-Incumbency है, सत्ता के खिलाफ एक रोष है, ये क्या है, क्यों जनता जनता में क्यों इतना गुस्सा है या मुखालफत है?
बीस साल की Anti-Incumbency राज्य सरकार की है, दस साल की केंद्र सरकार की Anti-Incumbency भी है। महंगाई जनता त्रस्त है, करप्शन बहुत बड़ा मुद्दा मुद्दा है Madhya Pradesh में, और बेरोजगारी है।
जी। हम्म।
लेकिन इन सब मुद्दों को कांग्रेस जो है वो जिस तरीके से उठाना चाहिए वो नहीं उठा रही। कांग्रेस भी जो है वो कांग्रेस का जो प्रदेश नेतृत्व है वो एक तरह से कहना चाहिए कि भाजपा के पीछ पर जो है वो जाकर खेल रहा है।
जी जी।
सॉफ्ट हिंदुत्व, हालाँकि सॉफ्ट हिंदुत्व जैसी कोई चीज होती नहीं है, हिंदुत्व हिंदुत्व होता है।
बेशक।
लेकिन कमल, कांग्रेस का जो प्रदेश नेतृत्व है कमलनाथ, वो, वो BJP के पीछ पर जाकर खेल रहे हैं। और कांग्रेस का संगठन अभियान पूरा जो है वो बिखरा हुआ है। कांग्रेस के ओर से सबसे बड़ी एक कमी उनके स्टार प्रचारकों की है। सिर्फ प्रियंका गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे, ये दो केंद्रीय नेता मध्य प्रदेश में प्रचार कर रहे हैं। प्रियंका की सभाओं में काफी भीड़ आ रही है और जनता में उनके प्रति आकर्षण भी है।
अच्छा, मैं पूछूँगा, ये ज्योतिरादित्य सिंधिया वाला क्या कोई फैक्टर है, कोई सीन है, क्या राजनीति है?
ज्योतिरादित्य सिंधिया की वजह से मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार जरूर बनी चार साल, साढ़े तीन साल पहले, लेकिन वो अब फैक्टर जो है वो भाजपा के लिए नकारात्मक भूमिका अदा कर रहा है, क्योंकि उनकी वजह से जहां उनके समर्थकों को टिकट मिले हैं तो वहां भारतीय जनता पार्टी के जो पारंपरिक कार्यकर्ता हैं, मूल कार्यकर्ता, उनमें बेहद असंतोष है। तो ये
अच्छा, और हम पूछें अगर बीएसपी, एसपी, क्योंकि एसपी यानी समाजवादी पार्टी और कांग्रेस में भी बहुत रार देखने को मिली, बीएसपी भी वहां फैक्टर है, उसने भी पिछली बार दो सीटें जीती थी, तो BJP और कांग्रेस के अलावा और कौन से खिलाड़ी आपको चुनाव मैदान में मजबूत दिख रहे हैं?
निश्चित रूप से बहुजन समाज पार्टी और समाजवादी पार्टी कुछ इलाकों में अपना असर रखते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश से लगा हुआ बुंदेलखंड का इलाका है, वहाँ समाजवादी पार्टी कुछ सीटों पर असर करती रखती है। एक समय मध्य प्रदेश में समाजवादी पार्टी के सात विधायक चुने गए थे और बहुजन समाज पार्टी का भी ग्वालियर चंबल संभाग में और विंध्य के कुछ इलाकों में जो है वो असर है और एक समय उनके बारह विधायक होते थे मध्य प्रदेश। तो निश्चित रूप से ये दो कांग्रेस के अलावा दो राजनीतिक ताकतें मध्य प्रदेश में हैं और ये चुनाव नतीजों को प्रभावित करेंगी, क्योंकि इनसे इन्होंने कोशिश की थी कांग्रेस से तालमेल की, लेकिन कांग्रेस का जो प्रादेशिक नेतृत्व है वो राष्ट्रीय परिदृश्य को या तो देख नहीं रहा है या देखने में विफल रहा है, वो प्रदेश के बाहर झांकना नहीं चाहता।
तो कांग्रेस का आपने कहा जिस तरह की चुनाव प्रचार या वो कैंपेन भी बिखरा हुआ है, लेकिन जनता जिस तरह से अब शिवराज सिंह सरकार को लेकर सोच रही है, उसका फायदा कांग्रेस को शायद वहां मिल जाए।
जी।
पर जनता के बीच जब आप गए तो जनता कौन से ऐसे मेन मुद्दे, कौन से ऐसे मुख्य मुद्दे अपने बता रही है जिसकी वजह से वो खिलाफ में वोट कर सकती है या किसी के पक्ष में वोट कर सकती है?
मुख्य रूप से महंगाई एक बड़ा मुद्दा है।
जी, वो तो राष्ट्रीय स्तर पर है।
और बेरोजगारी, हाँ, और बेरोजगारी Madhya Pradesh और करप्शन कि कदम कदम पर सरकारी दफ्तरों में जनता को किसी भी काम के लिए जो है वो पैसा दे, देना पड़ता है काम के लिए, उसके बगैर कोई काम नहीं।
जी, और मोदी जी तो कहते हैं रैलियों में कि उन्होंने करप्शन मिटा दिया और करप्शन के खिलाफ उन्होंने तमाम एजेंसियां छोड़ रखी हैं और वो करप्शन को बिल्कुल खत्म करके रहेंगे, लेकिन फिर करप्शन। और अभी जैसे अभी जो केंद्रीय मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, उनके बेटे का भी एक स्टिंग आया, कुछ फर्क पड़ रहा है चुनाव पर इस सबको लेकर?
हाँ, उनके इलाके में उस, उसका जरूर असर है और असर वो स्टिंग नहीं आया था उसके पहले से यह है कि Madhya Pradesh ने Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी ने जितने केंद्रीय नेताओं को चुनाव में उतारा है, तीन केंद्रीय मंत्री और पांच सांसद, उसमें एक प्रहलाद पटेल को छोड़कर बाकी सभी जो है वो कड़े मुकाबले में फंसे हुए हैं।
जी।
इंदौर में कैलाश विजयवर्गीय, ग्वालियर में मुरैना में नरेंद्र सिंह तोमर, फिर उधर फग्गन सिंह कुलस्ते, जबलपुर में राकेश सिंह, बहुत कड़ी कांग्रेस की कड़ी चुनौती का सामना कर रहे हैं।
और इसके अलावा अगर हम बात करें कि जो आ, किसानों का मुद्दा है, जो आपने कहा भी किसानों का एक मुद्दा बना, तो किसान आ, किस तरह से बात कर रहे हैं चुनाव को लेकर?
किसानों में तो उनके फ, फ, फसल के दामों को लेकर तो असंतोष जो है वो है ही, और दूसरा वो महंगाई का मुद्दा उनका किसानों के बीच में भी काफी असर है, है उसका।
जी। तो अब आ, क्योंकि अभी सत्रह को वोट पड़ेंगे और हम आ, एक बार फिर आप राय लेंगे, सोचते हैं कि आपके पास फिर दोबारा आए। आपने हमें जानकारी दी, आपने बताया, आपका एक हेडलाइन जो है आपकी तरफ से ये है कि BJP कड़े मुकाबले में फंसी है, जनता का गुस्सा है और कांग्रेस को इसका फायदा हो रहा है। हालांकि कांग्रेस अपने तौर पर बहुत मजबूती से चुनाव नहीं लड़ती दिख रही है। तो देखते हैं, अभी सत्रह तारीख को वोट है। जी जी बताइए।
मैं जो आपने नहीं पूछी है कि Madhya Pradesh में भारतीय जनता पार्टी की ओर से भी चुनाव जो लड़ रहे हैं वो शिवराज सिंह लड़ रहे हैं, और भारतीय जनता पार्टी का जो नेचुरल नेचुरल लीडर जो है वो Madhya Pradesh में वो शिवराज सिंह ही है। शिवराज सिंह को पार्टी ने किनारे करने की कोशिश की थी,
कोशिश की थी जी।
लेकिन उसके बाद शिवराज सिंह ने एक तरह से यह कहना चाहिए कि बागी तेवर दिखाए और उन्होंने अपने आप को ही मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित करना शुरू किया आम सभाओं में। और उन्होंने कहा कि Madhya Pradesh 2024 में अगर नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनना है तो आपको मुझे मुख्यमंत्री बनाना होगा। तो ये एक तरह से उन्होंने केंद्रीय नेतृत्व को संकेत दिया कि अगर
यानी ठीक है, अब Madhya Pradesh यानी खुद ही कह रहे हैं कि 2024 की पटकथा लिखी जाएगी इन चुनाव में कि ये पाँच राज्य के चुनाव जो हो रहे हैं, तो हम आपके पास आएँगे। आपने हमें इतनी जानकारी दी, शुक्रिया। तो दोस्तों, ये था Madhya Pradesh का हाल, उसके चुनाव का हाल। आपने हमारे रिपोर्टर काशिफ को सुना, आपने वरिष्ठ पत्रकार अनिल जैन जी को सुना। तो महंगाई, बेरोजगारी, खेती किसानी जो पूरे एक देश में मुद्दा है, वही लगभग Madhya Pradesh में भी मुद्दा है। धर्म सांप्रदायिकता का तड़का लगाने की उसमें कोशिश है, लेकिन फिलहाल जनता के बीच इसे लेकर बहुत उत्साह नहीं दिख रहा है। 20 साल का शासन भी लगभग हो चुका है शिवराज सिंह सरकार का, BJP का, उसके खिलाफ भी लोगों में गुस्सा है। अब कांग्रेस का जिस तरह से कैंपेन है, जैसे हमारे पत्रकार साथी ने बताया, बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है, फिर भी उसका फ़ायदा जनता जो चुनाव लड़ रही है उसका फ़ायदा कांग्रेस को मिलेगा। बीएसपी और एसपी भी चुनाव में प्लेयर हैं, खिलाड़ी हैं, उनकी भी अपनी अपनी कुछ कुछ सीटों पर मजबूत दावेदारी है। तो अब आगे देखते हैं, सत्रह को वोट पड़ेंगे। आपसे फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में। शुक्रिया, नमस्कार।